Hey everyone welcome back. So इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं Model Admin Class. तो Model Admin Class क्या होता है ये जानेंगे थोड़ी देर में। तो पहले हम एक प्रोजेक्ट बना लेते हैं, जैसे CodeWithKiran 20 तक बना था हमारे पास, तो यहाँ पे नया बनाते हैं Django. तो यहाँ पे Django एडमिन और यहाँ पे स्टार्ट, स्टार्ट प्रोजेक्ट और यहाँ पे CodeWithKiran 21 बना लेते हैं। ओके, और इंटर प्रेस। तो ये प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। तो जल्दी से इसके के अंदर हम एक एप्लीकेशन बना लेते हैं, C D CodeWithKiran 21 enter press. तो हम इसके अंदर आ चुके हैं। तो प्रोजेक्ट बनाने के लिए हमें, यानी कि एप्लीकेशन बनाने के लिए Python manage dot P Y और यहाँ पे हमें लिखना है एप्लीकेशन का स्टार्ट ऐप और यहाँ पे एप्लीकेशन का नाम इनरोल, ओके, और इंटर प्रेस। तो ये एप्लीकेशन बन चुकी है CodeWithKiran 21 के अंदर, ये इनरोल नाम से। ओके, तो जल्दी से इसे हम इनरोल कर लेते हैं, यानी कि इंस्टॉल कर लेते हैं इसी के अंदर और सेटिंग डॉट पी वाई के अंदर चलते हैं, क्योंकि ये बहुत सारे लोग भूल जाते हैं कि इसे रजिस्टर करना है हमें। तो चलते हैं इंस्टॉल ऐप के अंदर और यहाँ पर हमें सिंपल इसे इंस्टॉल करना है इनरोल, ओके, और कॉमा कंट्रोल एस, इसे हटा लेते हैं। ये होने के बाद सिंपल हमें क्या करना है, एडमिन को लॉगिन करना है, क्योंकि एडमिन की सारी चीज़ें यहाँ पे देखना, ये एडमिन, ओके एडमिन नहीं, तो ये जो, तो यहाँ पर नहीं, यहाँ पे सेटिंग डॉट पी वाई के अंदर चलते हैं। ये लॉगिन नहीं, enrol setting dot P Y, क्योंकि ये built in function, built in application है जो कि Django की ओर से मिलता है और इसके यू आर एल्स इसी के अंदर डिफाइन होते हैं ऑलरेडी। ओके, तो इसे मुझे लॉगिन करने के लिए पहले तो मुझे सुपर यूज़र क्रिएट करना होगा। ओके, तो सुपर यूज़र क्रिएट करने से पहले हमें इसे मेक माइग्रेशन और माइग्रेट करना होगा, क्योंकि हमें टेबल चाहिए जो कि हमें यूज़र की डिटेल्स डालने के लिए। ओके, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, फर्स्ट इसे ऊपर ले लो और यहाँ पर हम मेक माइग्रेशन और माइग्रेट कमांड रन करते हैं फर्स्ट। तो यहाँ पे सिंपल आपको लिखना है, जो कि इसे हटा देता हूँ, यहाँ पे python manage dot P Y और यहाँ पे मेक माइग्रेशंस, ओके, और यहाँ पे इंटर प्रेस। ओके, तो नो चेंज डिटेक्टेड, क्योंकि ये Django की ओर से हमें ऑलरेडी मेक माइग्रेशन करके मिलती है हर एक बिल्डिंग एप्लीकेशन के साथ, तो हमें सिर्फ माइग्रेट करना होता है। तो यहाँ पे माइग्रेट कर लो, माइग्रेट, ओके, इंटर प्रेस, और ये Django की जो भी बिल्डिंग एप्लीकेशन है सबको माइग्रेट कर देता है। देख सकते हैं आप सारी चीज़ें। ओके, तो मैं इसे ऊपर भी ले लो, ये सारी चीज़ें हमने ऑलरेडी पढ़ी है। ओके, तो ये मेक माइग्रेशन हो चुके हैं, सारी चीज़ें एडमिन की जो भी हमें चाहिए आवश्यकता ये सारी हो चुके हैं। ओके, अब हमें क्या करना है, एडमिन की, अगर मैं यहाँ पे एडमिन में जाऊँ, अगर मैं यहाँ पे एडमिन, इससे पहले मुझे सर्वर को रन करना होगा। सर्वर को रन करने के लिए मुझे लिखना होगा यहाँ पर, यहाँ पे देख सकते हैं run server, okay, run server और इंटरप्रेस। तो यहाँ पे सर्वर रन हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे हिट करूँ, यहाँ पे स्लैश दिखा के एडमिन डाल दो, ओके एडमिन और इंटरप्रेस, ओके मैंने गलत लिखा, तो यहाँ पे हटा दो इसे एडमिन और इंटरप्रेस, यहाँ पे इंटरप्रेस कर लो तो देखना ये एडमिन एडमिनिस्ट्रेशन आ चुका है, मगर हमने यूज़र नेम और पासवर्ड बनाया नहीं है, तो हमें एक सुपर यूज़र को क्रिएट करना होगा। तो चलिए यहाँ पर चलते हैं और यहाँ पे मुझे सुपर यूज़र को क्रिएट करने से पहले इस सर्वर को स्टॉप करना होगा। कंट्रोल एक्स सी दबा लो या सी दबा लो, इस ये हमारा सर्वर स्टॉप हो चुका है, इसे क्लियर कर लो और एंटी इंटरप्रेस। अब मुझे क्या करना है, सुपर यूज़र को क्रिएट करना है। सुपर यूज़र को क्रिएट करने के लिए सिंपल हमें कमांड देनी है Python manage dot P Y और यहाँ पे लिखना है create super user. Okay, simple ये कमांड देनी है और इंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे पूछ रहा है यूज़र नेम, तो यूज़र नेम मैं रूट ही दे देता हूँ। ओके, इंटर प्रेस, तो ईमेल मुझे नहीं देना है, तो पासवर्ड, पासवर्ड रूट ही दे देता हूँ। यहाँ पे दिखाई नहीं देगा पासवर्ड, ये ध्यान रखना है आपको। इंटर प्रेस दोबारा देना है रूट इंटर प्रेस। तो ये पूछ रहा है कि आपका जो भी पासवर्ड है ये यूज़र नेम के साथ सिमिलर है और शॉर्ट है password, it must be at least eight character डालिए आप। This password is too much common. Okay, मुझे यही रखना है तो येस कर लो, बाईपास करना है और यहाँ पे हमारा सुपर यूजर क्रिएट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे चलो इसे रिफ्रेश कर लो फिर से। ओके, मैंने यहाँ पे अभी तक सर्वर को स्टार्ट नहीं किया है। सर्वर को स्टार्ट करने से पहले यहाँ पर इंटर प्रेस कर लेना, Python manage dot P run server कर लेना फिर से। ये सर्वर स्टार्ट हो चुका है और चलते यहाँ पर और रिफ्रेश कर लेते हैं। तो बिल्कुल सही यूज़र नेम आ चुका है। तो मुझे डालना है यहाँ पे रूट इंटर प्रेस और यहाँ पे डालना है हमें पासवर्ड रूट और लॉगिन। तो यहाँ पे लॉगिन होके हम आ चुके हैं। ओके, तो हमें क्या करना है, यहाँ पे एक पहले तो टेबल क्रिएट करना है। आप यूज़र तो हमारे हैं, जैसे हमारा एडमिन है, सिंपल यहाँ पे शो करेगा आपको। तो यहाँ पे देखना ये रूट सारी चीज़ें यहाँ पे हीडर दिखाई दे रहे हैं, user name, email, first name, last name, staff. Okay, तो यहाँ पे हीडर सारी चीज़ें दिखाई दे रही। तो मुझे क्या करना है, सिंपल पहले तो यहाँ पे मैं हमारे जो मॉडल क्लास है यहाँ पर इसे हटा दो, इनरोल के अंदर चलते हैं और मॉडल डॉट पी वाई के अंदर हम पहले एक टेबल बना बना लेते हैं। ओके, जल्दी से मैं बना लेता हूँ और फिर से यहाँ से आता हूँ। तो मैंने यहाँ पे क्विकली टेबल बना लिया है मॉडल टेबल्स। तो यहाँ पे देख, देख सकते हैं क्लास स्टूडेंट और मॉडल को इनहेरिट कर रहा है और student ID, student name, student email, student password ये बना लिया है मैंने। ओके, देन मुझे हेडर दिखाने के लिए मैंने स्टूडेंट आईडी भी लिखी है जो कि स्ट्रिंग मेथड से हम लिखते हैं। ओके, तो उससे इसे मुझे रजिस्टर करना होगा एडमिन क्लास के अंदर। ओके, तो अगर मैं इसे कंट्रोल एस कर लो, अगर दिखा दो आपको, कंट्रोल एस करके इसे रिफ्रेश कर लो, सर्वर को स्टार्ट कर स्टार्ट कर लो फिर से और यहाँ पे चलते हैं। अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लो तो आप देख सकते हैं हमारा जो भी टेबल है यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। ओके, क्योंकि हमें एडमिन के अंदर इसे रजिस्टर करना होगा फर्स्ट। तो एडमिन के अंदर चलते हैं और इसे रजिस्टर करते हैं। तो रजिस्टर करने के लिए हमें एडमिन कहाँ पर, यहाँ पे देखना एडमिन है यहाँ पर, इसे हटा दो।
और यहाँ पे देखना एडमिन, और इस एडमिन के अंदर चलना है। मुझे पहले इस मॉडल्स को रजिस्टर करना होगा। मॉडल यही इसी के अंदर है, तो फ्रॉम, फ्रॉम के बाद ये कहाँ पर है, इनरोल के अंदर, तो इनरोल, इनरोल के अंदर डॉट मॉडल्स नाम से मॉडल्स, और इसमें से मुझे इंपोर्ट करना है क्या, स्टूडेंट को। ओके, इसे इंपोर्ट करने के बाद मुझे सिंपल इसे रजिस्टर करना है। रजिस्टर करने के लिए सिंपल मुझे क्या करना है, एडमिन लिखना, डॉट साइट लिखना है। साइट लिखने के बाद यहाँ पे रजिस्टर, जो हमने पिछले वीडियो में देखा है, रजिस्टर करना, स्पेलिंग सही से होनी चाहिए, रजिस्टर। और रजिस्टर के बाद क्या रजिस्टर करना है आपको, स्टूडेंट को, तो यहाँ पे लिखना स्टूडेंट, जो हमने यहाँ पे क्लास का नाम रखा है। ओके, तो इसे इग्नोर कर लो, ये ये जो प्रॉब्लम दिखाई दे रही है ये पाइलिन पाइलेंस की है। ओके, इसे इग्नोर करना है आपको। कंट्रोल एस कर लो फिर से, और यहाँ पे नीचे देख लो आपका सर्वर स्टार्ट हुआ या नहीं। स्टार्ट हो चुका है, चलते फिर से और इसे रिफ्रेश कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे स्टूडेंट्स नाम से यहाँ पे टेबल बन चुका है हमारा, और ये जो है एप्लीकेशन है एनरोल नाम से, इसी के अंदर स्टूडेंट टेबल है, इसे क्लिक कर लो। हमें यहाँ पे एक एरर शो कर रहा है, मुझे दिखाना था कि ये ये क्यों एरर शो कर रहा है आपको। Okay, operational error at admin enroll student, no such table enroll student. देखना ये एरर आपको क्यों शो कर रहा है। जब भी आप मॉडल क्लास अपने ओर से बनाते हैं, ये जो मॉडल क्लास है आपने जो बनाया, इसे पहले मेक माइग्रेशन और माइग्रेट करना होता है, क्योंकि ये ज, ये है पाइथन कोड, इसे हमें एसक्यूएल स्टेटमेंट में कन्वर्ट करना होता है, देन इसे एग्जीक्यूट करना होता है। ओके, ये ध्यान रखना है, इसीलिए मुझे ये दिखाना था, दिखाना था आपको कि एरर अगर शो करे इस तरह के, ये no such table enroll student के अंदर टेबल ही नहीं है, क्योंकि आपने अभी तक एसक्यूएल स्टेटमेंट जनरेट ही नहीं किया है। इसके लिए आपको क्या करना होता है, चलते यहाँ पर और यहाँ पे नीचे सर्वर को स्टॉप कर लो, कंट्रोल एक्स सी से दबा लो या कंट्रोल सी दबा लो, इसे मैं क्लियर कर लो। जब हमने मॉडल क्लास बनाया, इसे हमने मेक माइग्रेशन और माइग्रेट किया ही नहीं। ओके, तो मुझे यही दिखाना था कि ये भूल जाने से आपको उस तरह की एरर शो करेंगे। तो मुझे मेक माइग्रेशन करना है और इंटरप्रेस मेक माइग्रेशन, और यहाँ पे देखना हमारा क्रिएट मॉडल स्टूडेंट ये मेक माइग्रेशन हो चुका है। अगर मैं यहाँ पे माइग्रेशन के अंदर चलूँ तो यहाँ पे देखना, ओके, ये बन चुका है। उसी के बाद तुरंत मुझे माइग्रेट करना है, तो मैं यहीं पर माइग्रेट कर लूँ, Python manage dot P Y migrate. तो देख सकते हैं apply all migration, admin auth, content type enroll, हमारा जो इनरोल है सेशन, और यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। अब देखना हमारे सर्वर को फिर से स्टार्ट करते हैं। सर्वर को स्टार्ट करने के लिए Python manage dot P Y run server enter press.
तो यहाँ पे देखना हमारा सर्वर स्टार्ट हो चुका है और फिर से चलते हैं यहाँ पर। अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लूँ इसे तो देख सकते हैं बिल्कुल सही से काम कर रहा है। अगर यहाँ पे स्टूडेंट पर क्लिक करें तो यहाँ पर आ रहा है और यहाँ से आप स्टूडेंट की जो भी डिटेल्स है ऐड कर सकते हैं। मैं ऐड कर लूँ यहाँ पे वन वन जीरो वन और यहाँ पे स्टूडेंट नेम डाल देता हूँ पूनम, और यहाँ पे मैं करता हूँ email Poonam at the rate Gmail dot com और यहाँ पे पासवर्ड पूनम वन टू थ्री और यहाँ पे मैं सेव एंड अनदर और एक कर लेता हूँ मैं, और एक वन जीरो टू और यहाँ पे सोहम और Soham at the rate Gmail Gmail dot com और यहाँ पे मैं पासवर्ड रख देता हूँ वन टू थ्री और यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। हमने क्या किया, okay please correct the below enter password, मैंने गलत लिखा यहाँ पे पासवर्ड की ये, ओके ईमेल, ओके तो हमने दो डेटा यहाँ पे इंसर्ट कर लिया। ओके अब यहाँ पे देखना है एक दिक्कत है यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ ओके तो ये डायरेक्टली यहाँ पे हेडर दिखा रहा है, स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम, यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, हर एक चीज़ कर सकते हैं। अगर मैं यहाँ पे फिर से जाऊँ वापस तो मुझे यहाँ पर हेडिंग नहीं शो कर रहे किस तरह के। अगर मैं यहाँ पे चलो तो यहाँ पे देखना, जैसे जी मैं जैसे ही मैं यहाँ पे टेबल के अंदर चलो, ID, student name, student name, student email, student password, ये सारी चीज़ें हमें हेडिंग में शो कर रही है। मगर आप यहाँ पर देख सकते हैं हमें सिर्फ यहाँ पे स्टूडेंट लिख के आ रहा है और यहाँ पे आईडी शो कर रहा है। ओके मुझे उस तरह नहीं चाहिए, मुझे पूरा यहाँ पे क्या चाहिए, टेबल चाहिए। ओके मुझे टेबल के फॉर्म में सारी चीज़ें दिखनी चाहिए। तो इसके लिए हम सीख रहे हैं admin class, admin model class सीखने वाले हैं। ओके एडमिन मॉडल क्लास से हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हमारे हर एक चीज़ की, स्टूडेंट की हर एक डिटेल्स यहाँ पर शो कर सकते हैं टेबल के फॉर्म में। ओके तो आपको समझ में आया होगा कि हमें क्या सीखना है इस वीडियो में। ओके तो चलते हैं यहाँ पे, तो मॉडल एडमिन, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर, तो आगे जानते हैं the model admin class is a representation of model is a admin interface. Admin interface को रिप्रेजेंट करता है मॉडल एडमिन, तो किस तरह ये रिप्रेजेंट करता है आगे जानेंगे। To show table all data in admin interface, we have to create an model admin class in admin.py file of application folder. तो जो हमें एडमिन, एडमिन के पास जो भी हमें इंटरफेस शो करना है, जो भी टेबल के अंदर डेटा, उसे हम कहाँ पर लिख सकते हैं, एडमिन डॉट पी वाई के अंदर हमें लिखना है, और उसका यूज़ कहाँ पर करेंगे आप, Model Admin Class के अंदर। ओके तो आगे जानते हैं, सिंटैक्स देख लो। क्रिएट क्लास, पहले तो क्लास को क्रिएट करना है, यहाँ पे देखना class model admin class name, okay then admin dot model admin, इसे ये इनहेरिट करेगा, और ये कहाँ पर है, तो यहाँ पे एक पेंसिल ले लो, यहाँ पे देखना ये एडमिन, एडमिन के अंदर लिखना है। ओके, ये सारी चीज़ें। देन आगे जानते हैं, तो यहाँ पे आपको लिस्ट पास करना है, लिस्ट डिस्प्ले जो आपको डिस्प्ले कराना है यूज़र के सामने, हीडर जो भी है, फील्ड वन, फील्ड नेम, कई तरीके होते हैं यहाँ पे लिखने के। ये हमें Django की ओर से प्रोवाइड किया जाता है लिस्ट डिस्प्ले। ओके, ये ध्यान रखना है। देन यहाँ पे आपको रजिस्टर अबोव क्रिएटेड क्लास, इस क्रिएट जो क्लास आपने क्रिएट किया है इसे फिर से रजिस्टर करना होगा, जैसे कि हमने अभी तक रजिस्टर करते आए हैं सिंपल। उसे रजिस्टर करने के लिए एडमिन डॉट साइट रजिस्टर और जो भी मॉडल क्लास का नाम है ये, देन यहाँ पे आपका जो Model Admin Class नेम है यहाँ पर आपको ये रजिस्टर करना होगा। मॉडल क्लास जो कि model, model dot P Y file से यहाँ पे इनहेरिट होता है उसे रजिस्टर करना, देन Model Admin Class ये वाला। ओके, आगे जानते हैं एग्जाम्पल के तौर पर, जो कि आपको लिखना है class student admin, admin dot model admin से ये इनहेरिट होगा क्योंकि Django की ओर से Model Admin ये प्रोवाइड किया जाता है आपको। देन ये कहाँ पर लिख रहे हैं हम, जो क्लास, क्लास का नाम आप कुछ भी रख सकते हैं, मगर आपको पता होना चाहिए कि किस मॉडल्स के लिए लिख रहे हैं। मुझे स्टूडेंट टेबल के लिए लिखना है तो यहाँ पे स्टूडेंट लिखना, लिखा हमने, देन एडमिन। ओके, तो इस तरह आप समझ सकते हैं। ओके, तो ये मॉडल से यहाँ से ये आ रहा है। ओके, ये स्टूडेंट, तो ये भी ध्यान रखना है आपको। आगे जानते हैं तो आपको सिंपल लिस्ट डिस्प्ले, क्या डिस्प्ले आपको शो करना है, आईडी, स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम, तो आप इस तरह आप जो भी हीडर है आप इसको शो करा सकते हैं। देन आपको एडमिन डॉट साइट रजिस्टर, जो भी फर्स्ट ये जो है स्टूडेंट कहाँ से आ रहा है, मॉडल से, आपको ये रजिस्टर करना होगा। देन स्टूडेंट एडमिन जो आपने यहाँ पर क्लास लिखा है एडमिन के अंदर, ये रजिस्टर करना होगा। ओके, तो यहाँ पे देखना लिस्ट के बारे में जानते हैं, लिस्ट डिस्प्ले क्या होता है। Set list display to control which field are display on the change list page of admin. If you don't set list display, the admin site will display single column that display the string method representation of each object. तो हमने स्ट्रिंग मेथड ऑलरेडी पढ़ा है कि स्ट्रिंग ऑब्जेक्ट्स जो मेथड होते हैं कहाँ पर शो करते हैं, सिर्फ ये एक ऑब्जेक्ट हमें शो कराती है, मगर हम लिस्ट डिस्प्ले से हर एक फील्ड को शो करा सकते हैं हमारे एडमिन पैनल के अंदर। ओके, तो आपको किस तरह की चीज़ें पसंद है इस तरह आप ये सारी चीज़ें को यूज़ कर सकते हैं। There are four types of value that can be use list display. देखते हैं क्या है। The name of the model field, हमें मॉडल फील्ड का ना, नाम देना होता है। Then a callable that accept one argument that model instance, हमें कॉलेबल एक्सेप्ट आर्गुमेंट और मॉडल इंस्टेंस बनाना है। A string represent model admin method that accept one argument the model instant. जो मॉडल एडमिन है मेथड वही वन आर्गुमेंट ही एक्सेप्ट करती है, ये भी ध्यान रखना मॉडल इंस्टेंस के अंदर।
A string representing a model attribute और method without any required argument. तो हमें स्ट्रिंग रिप्रेजेंट जब करना होता है तो मॉडल एट्रीब्यूट और मेथड के साथ विदाउट एनी रिक्वायर्ड आर्गुमेंट्स के साथ करना है। तो ये चार चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। ये सारी चीज़ें आपको जैसे जैसे आपसे आप प्रैक्टिस करते जाएंगे ये सारी चीज़ें सीख जाएंगे। ये सारी चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही तो कोई बात नहीं, ओके। तो हम जैसे जैसे प्रैक्टिकल में समझेंगे ये सारी चीज़ें आप ऑटोमेटिकली समझ जाएंगे, ओके। तो हम यहाँ पर आ चुके हैं Visual Studio Code में। तो हमें क्या करना है, फर्स्ट मैं इस सर्वर को स्टॉप कर लेता हूँ, कंट्रोल एक्स सी, पर सर्वर स्टॉप हो चुका है, इसे क्लियर कर लेता हूँ और इसे स्टॉप। अब मुझे क्या करना है, हर एक फील्ड को मुझे शो कराना है एडमिन क्लास के अंदर, ओके। तो शो कराने के लिए मुझे ये स्ट्रिंग की ज़रूरत नहीं है, आप मैं इसे हटा देता हूँ क्योंकि ये सिर्फ हमें ये एक ऑब्जेक्ट दिखाने के लिए हम यूज़ करते हैं, ओके। तो इसे हटा देता हूँ, कंट्रोल एस कर लो और चलते हैं एडमिन के अंदर। तो यहाँ पर आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पे देखना, ओके। तो ये रहने दो फिलहाल के लिए, मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, ओके, क्या करना है। तो यहाँ पर पहले आपको क्लास लिखना है, ओके, ये ध्यान रखना है। क्लास लिखने के बाद क्लास का नाम रख दो कुछ भी, जैसे टेबल का नाम हो तो टेबल का नाम ही रख दो क्योंकि आपको समझने में आसानी हो। जैसे हम यहाँ पे स्टूडेंट एडमिन के अंदर बना रहे हैं, एडमिन बना लो, कुछ भी नाम रख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे समझने के लिए आपको ये सारी चीज़ें लिख के बता रहा हूँ। यहाँ पे क्लास आप कुछ भी लिख सकते हैं, ओके। देन यहाँ पे ये सारा क्लास कहाँ से इनहेरिट हो रहा है, तो ये एडमिन से होगा क्योंकि ये एडमिन ऑलरेडी यहाँ पे हमें इंपोर्ट करके दे रहा है Django की ओर से। सिंपल यहाँ पे लिखना है आपको एडमिन, ओके, एडमिन लिखना, डॉट डॉट लिखने के बाद एडमिन के अंदर Model Admin ये ऑटोमेटिकली Django के अंदर हमें दिया जाता है Model Admin नाम से। ये लिखने के बाद हम सिंपल हमें यहाँ पे लिखना है लिस्ट और यहाँ पे डिस्प्ले, लिस्ट डिस्प्ले लिखना। लिस्ट डिस्प्ले लिखने के बाद हमें क्या शो कराना है यूज़र को, जो हमें टेबल में, टेबल के अंदर क्या शो कराना है हमें, ओके। तो यहाँ पे हम फील्ड नेम दे सकते हैं, जैसे यहाँ पे स्टू स्टूडेंट आईडी जो कि नाम है जो यहाँ पर मॉडल फील्ड का, यह पर यही नाम देना है, ओके। स्पेलिंग नहीं गलत होनी चाहिए। देन यहाँ पे कॉमा कर लो और मुझे चा-, चाहिए student ID, student ID, then student name देख लेते हैं, और ये सिंगल कोट या डबल कोट के अंदर ही होना चाहिए, ओके। ये लिखना है स्टूडेंट नेम, स्टूडेंट आईडी, हमने दो लिस्ट फील्ड लिखी है। देन हमें admin dot site dot register करना है। ये देखना ये क्लास के अंदर नहीं, क्लास के बाहर ही है एडमिन जब आप रजिस्टर करते हैं। ये लिखने के बाद ये जो स्टूडेंट कहाँ से आ रहा है, ये ऑलरेडी यहाँ से आ रहा है जो मॉडल्स के अंदर से, और यहाँ पे आपको कॉमा लगाना है, फिर आपको रजिस्टर करना होगा ये स्टूडेंट एडमिन को। सिंपल स्टूडेंट एडमिन को यहाँ पर रजिस्टर कर लो, कंट्रोल एस कर लो और आपको फिर से सर्वर को स्टार्ट करना होगा, Python manage dot P Y run server. और स्टार्ट होने के बाद तो ये सर्वर स्टार्ट हो चुका है। चलते यहाँ से और यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं पहले।
ओके, बिल्कुल सही। यहाँ पे देख सकते हैं स्टूडेंट आईडी और यहाँ पे स्टूडेंट नेम भी आ चुका है, बिल्कुल सही काम कर रहा है। ओके, तो आप देख सकते हैं हमारे जो भी हीडर है टेबल के अंदर ये हीडर आ रही है, बिल्कुल सही काम कर रहा है। ओके, तो इस तरह चीज़ें एडमिन मॉडल के अंदर कर सकते हैं आप। ये जो है फर्स्ट फील्ड आपकी लिंक बन जाती है, जैसे यहाँ पर देखना, इसे चेंज भी कर सकते हो ऑर्डर पर, यहाँ पर क्लिक करना, ये वन। अगर मैं इसके अंदर चलूँ तो यहाँ पे आप सारी चीज़ें कर सकते हैं, डिलीट अपडेट एडिट कर सकते हैं सारी चीज़ें। फिर से चलते वापस और यहाँ पर सारी चीज़ें शो करें। अगर मैं सारी चीज़ें यहाँ पर शो करना है मुझे तो क्या कर सकता हूँ यहाँ पर, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो प्राइमरी की मिल रही है मुझे आईडी से मिल रही है, तो मैं यहाँ पर इस तरह भी कर सकता हूँ, आईडी भी शो करा सकता हूँ आईडी। और मुझे चाहिए यहाँ पर ईमेल चाहिए, कॉमा कर लो। ईमेल के लिए मैंने क्या किया था, स्टूडेंट ईमेल किया था, वही नाम होना चाहिए जो हमने मॉडल्स फील्ड में दी है वही। और मुझे लास्ट चाहिए जो कि स्टूडेंट पास लिखा था हमने शायद, पास, ओके स्टू पास। अगर मैं कंट्रोल एस कर लो, फिर से चलते यहाँ पर रिफ्रेश कर लेते हैं इसे, कि तो ये रिफ्रेश हो रहा है, शायद हमारा सर्वर देख लेते हैं। ओके, सर्वर अब भी स्टार्ट हुआ है, इसीलिए ये हमें this site can't be reach show कर रहा था। तो बिल्कुल सही है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे हर एक फील्ड आ चुके हैं जो कि ID, student ID, student name, student email, student password, सारी चीज़ें शो हो रही है जो कि टेबल फॉर्म में शो हो रही है। ओके, तो इस तरह आप शो करा सकते हैं एडमिन पैनल में हर एक चीज़। ओके, जो चीज़ें आपको शो करानी है यहाँ पे शो कर सकते हैं। और जो फर्स्ट आपका जो फर्स्ट कॉलम होता है उससे जो कि स्टूडेंट आईडी हो या ये आईडी हो प्राइमरी, उसी पर ये हाइपरलिंक बनती है। इस पर क्लिक करेंगे तो आप इसे एडिट कर सकते हैं। ओके, ये सारी चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। और यहाँ पे भी देखना, अगर यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी देखना। ओके, तो ये सारी चीज़ें हो चुकी है, बिल्कुल सही परफेक्टली काम कर रही है। आप देख सकते हैं अगर मैं होम पर चलूँ फिर से और यहाँ पे देख सकते हैं जो कि इसका स्टूडेंट है ये, यहाँ पर भी ये रिसेंटली एक्शन दिखाई दे रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं स्टूडेंट पर क्लिक करो और ये स्टूडेंट के अंदर जो टेबल है यहाँ पर जो डिटेल्स है ये शो कर रही है, परफेक्ट। ओके, अब अब बात आती है और एक बात हमें सीखनी थी इसके अंदर, जैसे हम यहाँ पे रजिस्टर कर रहे हैं ये एडमिन डॉट साइट रजिस्टर, तो हमें इसके अंदर और एक चीज़ फैसिलिटी मिलती है डेकोरेटर का यूज़ करना। डेकोरेटर का यूज़ करके हम इसे थोड़ा सा आसान बना सकते हैं इतनी सारी चीज़ें लिखने से पहले। ओके, तो किस तरह, तो ये जानते हैं। तो हम डेकोरेटर के बारे में जानते हैं, रजिस्टर मॉडल बाय डेकोरेटर। तो ये डेकोरेटर क्या है, decorator can be use register model admin classes, register करता है हमारे एडमिन क्लासेस को। सिंटैक्स देख लो, at the rate admin dot register, model class का नाम देने हैं, जितनी मर्जी मॉडल क्लास के नाम होते हैं उनके दे, दे सकते हैं आप यहाँ पर। और यहाँ पे साइट कस्टम एडमिन साइट भी दे सकते हैं। फिलहाल के लिए हम default site custom admin site show कर रहे हैं, तो हमें यहाँ पे देने की ज़रूरत नहीं होती है। आगे जानते हैं तो रजिस्टर मॉडल क्लासेस किस तरह यूज़ होते हैं, जैसे यहाँ पे एग्जांपल देख सकते हैं, एडमिन डॉट रजिस्टर और मॉडल क्लास नेम लिखना होता है हमें। उसी तरह क्रिएटिंग क्लास, जो कि इसके नीचे हमें क्लास को क्रिएट करना है, class model admin class name admin dot model admin. तो ये दे-, देखना है यहाँ पे, इसके नीचे हम list display equals to field name दे सकते हैं। ओके, तो सिंपल एग्जांपल देखिए यहाँ पे एडमिन डॉट रजिस्टर और यहाँ पे मॉडल क्लास का नाम student, then simple class student admin, admin dot model admin. Okay, then यहाँ पे लिस्ट डिस्प्ले कर सकते हैं आईडी स्टूडेंट स्टूडेंट नेम। तो चलते हैं क्विकली ये बना लेते हैं हम किस तरह यूज़ करना है। तो यहाँ पर आ चुके हैं, मुझे क्या करना है यहाँ पे मैं इसे कमेंट कर लो और यहाँ पे चलते हैं। हमें सिंपल क्या करना है यहाँ पर simple at the rate, at the rate लिखना है आपको, देन यहाँ पे एडमिन लिखना है। एडमिन लिखने के बाद यहाँ पे आपको रजिस्टर लिखना है। ओके, रजिस्टर लिखने के बाद सिंपल आपको मॉडल क्लास का नाम लिखना है स्टूडेंट, ये वाला। ओके, ये लिखना है। देन आपको कंट्रोल एस करना है। आपको ध्यान रखना है जैसे आप जितनी मर्जी मॉडल क्लास बनाते हो, जैसे कि मॉडल क्लास हमने ये एक टेबल बनाया, ओके, अब अपने एक प्रोजेक्ट बना रहे हो तो उसके अंदर 10-12 टेबल्स है, समझिए यहाँ पर बहुत सारे टेबल्स है। तो आप सिंपल क्या कर सकते हैं, उसके बाद यहाँ पर जब रजिस्टर करेंगे आप, सिर्फ यहाँ पे आपको क्या करना होता है, सिर्फ टेबल के नाम लिखने होते हैं। जैसे यहाँ पे बहुत सारे टेबल्स हैं। ओके, तो इससे ये एक फ़ायदा होता है कि ये सारी चीज़ें जो एडमिन साइट रजिस्टर है बार बार लिखने से, जैसे बहुत सारे टेबल है तो आपको बार बार लिखना होता है यहाँ पर। ओके, तो ये सारी चीज़ें लिखने से अच्छा है तो आप डेकोरेटर का यूज़ कर लो, यहाँ पे एडमिन डॉट रजिस्टर ये लिख लो उसके ऊपर, देन आप सारी चीज़ें यहाँ पे कर सकते हैं नीचे। ओके, तो ये इतनी सारी चीज़ें करनी है, पर सिर्फ कंट्रोल एस कर लेना और चलते हैं यहाँ पर और इसे रिफ्रेश कर लेते हैं। तो शायद हमने देख लेते हैं सर्वर स्टार्ट हुआ, अब भी इसे रिफ्रेश करते हैं फिर से। ओके, तो बिल्कुल सही से ये काम कर रहा है जैसे हमें काम करना चाहिए। ओके, तो दोनों चीज़ें आप यूज़ कर सकते हैं, आपको जो पसंद आए आप यूज़ कर सकते हैं। डेकोरेटर का यूज़ कर लो या इसका यूज़ कर लो। ओके, तो ये थोड़ा सा आसान हो जाता है, आपको सारी चीज़ें फिर से नहीं लिखनी होती, इसे सिर्फ आपको इससे ऊपर लिखना है, नीचे नहीं लिखना है। ओके, ये सारी चीज़ें देखनी थी। और एक बात यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे क्लिक कर लो, इसे हटा दो, ये सारी चीज़ों को हटा दो और यहाँ पे मुझे आईडी से शो कराना है मुझे। ओके, अगर मैं कंट्रोल एस कर लो फिर से और सर्वर को देख लो, ये रिलोड हो रहा है। तो ओके, तो आप देख सकते हैं मैंने कंट्रोल एस किया, अगर यहाँ पर तो एरर शो करा, अगर मैं यहाँ पे रिफ्रेश कर लूँ फिर से तो यहाँ पर देखना, यहाँ पर भी स्टार्ट नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहाँ पे बोल रहा है system check identify one issue zero silence, और ये इस तरह का एरर शो क्यों कर रहा है हमें। एक बात बता दो, जैसे हम टपल आईडी, ओके, टपल में किस तरह लिखा जाता है, पाइथन बेसिक है, टपल ये एक, ये एक वैल्यू पास करते हो तो आपको कॉमा देना होता है।
बात आप।
ओके, कंट्रोल एस कर लो और यहाँ पे देखना सर्वर स्टार हो रहा है, रिलोड ही हो रहा है यहाँ पर, और ये सर्वर जो है हमारा बिल्कुल परफेक्टली स्टार्ट हुआ है। तो फिर से चलते हैं और इसे रिफ्रेश कर लेते हैं।
तो बिल्कुल सही काम कर रहा है। यहाँ पे एक आईडी शो कर रहा है, हमें देख सकते हैं आप, इसके अंदर जाके सारी चीज़ें कर सकते हैं। ओके, तो ये भी ध्यान रखना है आपको, जस्ट मैं आपको बताने के लिए बोल रहा था क्योंकि बच्चे बहुत सारे गलती करते हैं। ओके, कंट्रोल एस कर लो और फिर से चलते इसे रिफ्रेश, ये सर्वर स्टार्ट हुआ है नहीं देख लेते हैं, हुआ, और रिफ्रेश कर लेते हैं और चलते स्टूडेंट के अंदर ये सारी चीज़ें। तो हमने इस वीडियो में क्या देखा, स्टूडेंट एडमिन के अंदर हम किस तरह कंट्रोल कर सकते हैं हमारे टेबल्स, टेबल्स की वैल्यू किस तरह हमें हेडिंग शो कर सकते हैं, टेबल का कैसे डेटा हमें फॉर्मेट में रखना है, किस तरह हम डेटा को यूज़र के सामने या एडमिन किसी भी, किसी के भी सामने हम किस तरह प्रेजेंट कर सकते हैं, इंटरफेस को किस तरह शो करा सकते हैं। तो हमने ये देखा इस वीडियो में। अब यहाँ से आप अपनी मर्जी से आप एडिट कर सकते हैं किसी भी यूज़र को। ओके, उसी तरह आप क्या कर सकते हैं, यहाँ से आप नया स्टूडेंट को ऐड कर सकते हैं हर एक चीज़। ओके, देन ये हमने सीखा इस वीडियो में। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.